आगरा में सरवाधेट लोग की एड चैनल सीन्यूस की एड को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें कोरोना काल में जहां एक और सही समय पर सही उपचार शुरू करने की जरूरत है कोरोना काल में जहां एक और सही समय पर सही उपचार शुरू करने की जरूरत है तो वहीं दूसरी और सोशल मीडिया पर कोरोना से बचाव के बताए जा रहे हैं कई तरह के नुस्खे लोगों को भरमित कर सकते हैं वाटसप से लेकर फेस्बुक और यूट्यूब पर ऐसे नुस्खों की भरमार है इसमें कोरोना से ठीक होने के दावे किये जा रहे हैं जबकि इन नुस्खों को अपनाने से नुकसान भी हो सकता है और मरीज की जान को खत्रा हो सकता है सरोजनी नाइडू मेडिकल कॉलेज के मैडिसन विभाक के प्रोफेसर डॉक्टर प्रभात अगरवाल ने सोशल मीडिया पर चल रहे हैं इन नुस्खों के बारे में सही जानकारी दी और कहा कि इस प्रकार के नुस्खों के चक्कर में ना पड़ें बुखार आने गले में खराश इत्यादी होने पर तुरंत डॉक्टर से समपर करें कोरोना से बचाव के लिए लगातार मास्क पहनें सोशल मीडिया पर चल रहे हैं या नुसके फिटकरी का पानी पीने से नहीं होगा कोरोना इस पर डॉक्टर प्रभात अगरवाल ने कहा कि इसका कोई वेग्यानिक प्रमाण नहीं है अगर कोई फिटकरी का पानी पीता है तो उसे acidity बढ़ सकती है अधिक मात्रा में सेवन करने से electrolyte imbalance हो सकता है सिर्के का पानी पीने से गले की खराश होगी दूर और इम्मिनिटी बढ़ेगी डॉक्टर प्रभात ने बताया कि गले की खराश होने पर डॉक्टर से संपर्क करें इस नुस्के से कोई फाइदा नहीं होगा नीम्बू और प्याज के सेवन से उतरेगा बुखार इस पर डॉक्टर प्रभात ने बताया कि नीम्बू से सिर्फ विटामिन सी मिल सकता है लेकिन इससे बुखार नहीं उतरेगा इसलिए बुखार होने पर पारसिटमॉल का सेवन करें और डॉक्टर से संपर्क करें अजवाइन, लॉंग और कपूर की पोर्टली सुंगने से उक्सिजन लेवल बढ़ता है इस पर डॉक्टर प्रभात ने बताया कि यह पूरी तरीके से गलत है इसके साथ ही अन्य समस्याइं भी हो सकती है इसलिए इंदनों शराब का सेवन ना करें नाख में दो बूंद नीमू रस डालने से कोरोना का खात्मा हो जाएगा इस पर डॉक्टर प्रभात ने बताया कि यह पूरी तरह से गलत और भामक जान करी है इसका इस्तिमाल बिल्कुल ना किया जाए ऐसा करने से म्यूकस में परिशानी हो सकती है समुदरी नामक और संत्रे के छिलकों की भाप लेने से कोरोना ठीक हो जाएगा इस पर डॉक्टर प्रभात ने बताया कि यह पूरी तरह से गलत है उसका वपयोग करने से लोगों को बचना चाहिए सीनियूस के लिए लक्षमी रास सिंग की रिपोर्ट